हर साल दो करोड़ रोजगार देने का वादा कर बीजेपी केंद्र की सत्ता में आई, लेकिन सत्ता मिलते ही वादे जुमले हो गए। सरकार वादे भूली तो युवाओं का गुस्सा भी सामने आ चुका है। रेलवे और सरकार के खिलाफ युवाओं ने एक अभियान छेड़ दिया है। युवाओं का कहना है कि रोजगार के सपने दिखाने वाली सरकार ने न नया रोजगार दिया, लेकिन पुराने रोजगार के साधनों पर भी रोक लगा दी है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट। देश भर के युवा सरकारी नौकरी का सपना देखते हैं और इसी सपने को भुनाने के लिए बीजेपी ने 2014 के लोकसभा चुनावों में हर साल दो करोड़ लोगों को रोजगार देने का वादा किया था। युवाओं ने नौकरी की उम्मीद में बीजेपी को वोट दिया, लेकिन सत्ता में आते ही बीजेपी वादे से मुकर गई। नौकरी को लेकर तमाम आंदोलन हुए, लेकिन जब युवाओं की उम्मीदें पूरी नहीं हुई तो अब उन्होंने सोशल मीडिया का सहारा लिया है। रेलवे हमेशा रोजगार का एक अच्छा साधन रहा है। देश के युवा रेलवे की तैयारी करते हैं, लेकिन पिछले चार से पाँच सालों से रेलवे में भी कुछ खास नौकरियां नहीं निकल रही हैं, जिसे लेकर युवाओं ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए हैशटैग RailwayNewBhartiDo शुरू किया है, जो Twitter पर ट्रेंड कर रहा है। लोग ट्वीट कर रहे हैं, सवाल कर रहे हैं, आखिर क्यों पद खाली रहते हुए भी रेलवे नियुक्तियों की मांग नहीं कर रहा है। पहले कोविड का बहाना था, मगर अब ऐसी कौन सी बाधा है जो रेलवे भर्ती नहीं कर रहा है। युवा रेलवे भर्ती बोर्ड और केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से नौकरी की मांग कर रहे हैं। लगभग दो लाख से अधिक युवाओं ने रोजगार की मांग की है। ये कोई पहली बार नहीं है जब युवाओं ने इस मांग को सरकार के सामने रखा हो। इससे पहले दिसंबर 2022 में भी युवाओं ने इसी तरह का कैंपेन चलाकर नौकरी की मांग की थी, पर प्रशासन के कानों पर जूं तक नहीं रहेंगी। युवाओं का सवाल लाजमी भी है। रेलवे में करीब तीन लाख से अधिक पद खाली हैं। युवाओं ने पूछा है कि क्या इसके पीछे का कारण प्राइवेटाइजेशन है। असल में रेलवे ने आखिरी बार 2019 में आरआरबी एनटीपीसी के पैंतीस हजार दो सौ सतहत्तर पदों पर ऑनलाइन आवेदन मांगे थे। युवाओं का कहना है कि इसके बाद रेलवे ने कोई आवेदन नहीं मांगा है। db live ki report.